बिहार बीजेपी में उठी पार्टी के सीएम की मांग बिहार बीजेपी स्थी मोर्चा के अद्यक्षा जीद चौधरी ने की मांग बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री बने अजीद चौधरी ने कहा बीजेपी की जेडियू से ज़ादा सीटे इसलिए सीम हमारा हो लेकिन बीजेपी पहले ही साफ कर चुकी है कि हम नितीश बाबू को ही मुख्यमंतरी बनाएंगे लेकिन क्या का इन्हों ने आईए देखते है भाजपा के कारेकरता है ठीक है कि कोई उस तरह से जो है भाजपा के कारेकरता अपनी राय नहीं दे पाते हैं लेकिन भाजपा के कारेकरताओं के मन में ऐसी भावना है और एक आंकड़ा भी ऐसा दिख रहा है अभी मैं उस आंकड़े पे विश्वास नहीं करता लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ कि कांकडा ऐसा दिख रहा है और कार्यकरताओं पे भाजपा को मेंडेट दिख रहा है भाजपा कांकडा जाता है जादा है और भाजपा के कार्यकरता को लगता है कि अब बिहार में भाजपा का चेहना होना चाहिए और काउंटिंग में यहाँ पर बीजे पी में उठी पार्टी के सीम की मांग ये इस वट की बड़ी ख़वर लेकिन मैं आपको बताना जाओंगा खुद राजनाथ सिंग जी ये कह चुके हैं कि सीम नितीश कुमार ही बनेंगे और वो उन्होंने सीधे तोर पर कहा कि अगर पार्टी में हमारा संक्या बलजादा है अब गटबंदन में तो भी सीम नितीश कुमार ही बनेंगे मैं सीधे एक क्विक रियाक्शन यहाँ पर मेरे साथ मेरे खास मेमान जुट चुके हैं उनके पास जाने से पहले यहाँपर मैं आपको एक और चीज बताना चाहूँगा जो मेरे पास अभी जानकारी आ रही है उसके मताबिक ये वड़ी महत्मुर जानकारी है अभी भी 24 सीटे ऐसी हैं जहाँपर हजार से कम वोटों का अंतर चल रहा है बाईस सीटे ऐसी हैं 24 सीटे ऐसी हैं जहां पर हजार से कम वोटों का अंतर चल रहा है लेकिन 24 सीटे और उपर के आकड़े धुआ धुआ सा ये शहर क्यों दिखता है सुना है बाजार में धुए का सामान बिखता है ये दिवाली सिर्फ दिएवाली